गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लोग क्लास वन हिंदी बुक का हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन साहसी जॉर्ज बुक रीडिंग करेंगे। ये हमारा नया वाला चैप्टर है। आज हम लोग सिर्फ़ बुक रीडिंग करेंगे, ठीक है? मैं रीड कर रही हूँ, आप सब लोग अंडरलाइन करना अपने अपने बुक में। देखो, अमेरिका के एक गाँव में एक किसान रहता था। किसान का एक ही लड़का था, उसका नाम जॉर्ज था। वह लड़का बचपन से ही बड़ा साहसी और परोपकारी था। एक दिन जॉर्ज सुबह घर से विद्यालय जाने के लिए निकला। वह नदी के किनारे किनारे चलते हुए विद्यालय की ओर जा रहा था। तभी उसके कानों में किसी स्त्री के ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी, बचाओ बचाओ। नदी के किनारे बहुत से लोग भी भीड़, बहुत से लोगों की भीड़ जमा हो गई, किंतु तेज गति से बह रही नदी को, नदी की जलधारा में किसी ने भी कूदने का साहस नहीं किया। जॉर्ज उस स्थान पर पहुँचा तो लोगों की भीड़ को देखकर दंग रह गया। वह भीड़ को चीरते हुए आगे बढ़ा तो उसने देखा कि नदी में उस स्त्री का छोटा बच्चा गिर गया है और वह बच्चा नदी के तीव्र जलधारा के साथ आगे की ओर बहता चला जा रहा है। जॉर्ज ने शीघ्रता से अपने कपड़े उतारे और बिना विचार किए धड़ाम से नदी में कूद गया। तट पर खड़े सब लोग उस बालक के साहस को देखकर दंग रह गए। सब लोग उसे एकटक देखते रहे। पानी के तेज बहाव में जॉर्ज तैरता हुआ उस बच्चे की ओर बढ़ रहा था। पानी की तेज धारा उससे आने ले, सॉरी, उससे आगे ले जा रही थी। थोड़ी ही देर में जॉर्ज ने नदी में बहते बच्चे को पकड़ लिया। Then George ने बच्चे को अपने पीठ पर लादा और तैरते, तैरता तैरता नदी के किनारे तक आ पहुँचा। उस बच्चे की माँ और वहाँ मौजूद लोग ने जॉर्ज को गले से लगा लिया। सभी ने उसकी बहुत प्रशंसा की। क्या आप जानते हैं कि वह साहसी और परोपकारी बालक जॉर्ज कौन था? वह कोई और नहीं बल्कि जॉर्ज वाशिंगटन था, जो बड़ा होकर संयुक्त राज्य अमेरिका का प्रथम प्रथम राष्ट्रपति बना। ये आज का आपका होमवर्क है, book reading page number fifty one, ठीक है? Thank you.